विदेश मंत्री एस जयशंकर ने एफ सिक्सटीन लड़ाकू विमानों के वास्ते पाकिस्तान के लिए अमेरिकी प्रशासन द्वारा 45 करोड़ डॉलर के पैकेज को मंजूरी दिए जाने के फैसले पर रविवार को सवाल उठाया था और कहा था कि अमेरिका के पाकिस्तान के साथ संबंधों से दोनों में किसी देश को कोई फायदा नहीं हुआ है। उन्होंने ये भी कहा है कि आखिर आतंकवाद के खिलाफ युद्ध में एफ सिक्सटीन विमानों की देखभाल की रकम क्यों दी गई है और सबको पता है कि एफ सिक्सटीन का इस्तेमाल कहाँ होता है। ऐसे मौके इतिहास में कम आए हैं जब हिंदुस्तान के विदेश मंत्री अमेरिका के खिलाफ या उसकी दोहरी नीतियों की आलोचना में इतने सख्त रुख के साथ आए हों। इसी रुख से यह भी कहा जा सकता है कि वैश्विक मंचों पर भारत अब खुलकर अपनी राय रखने लगा है। आज की चर्चा इसी पर। यह है Awaz The Voice और आप देखना शुरू कर चुके हैं the Manjit Thakur show. Quad और रूस दोनों में रहते हुए डिप्लोमेटिक संतुलन बनाए रखना और साथ में विदेश मंत्री एस जयशंकर की खरी खरी, क्या है ये दुनिया के मंच पे भारत का रुख?
The US uh, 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 relationship with Pakistan and the, the military relationship that the US has had. Now, you all know that this is not something of recent making. It has gone on for many years. And you also know that uh, very honestly, it's, it's, a, it's a relationship that has neither ended up serving Pakistan well, not serving American interests well.
वैश्विक मंचों पर और विदेश नीति में भारत के नए अंदाज पर क्या कहते हैं हमारे संपादक?
जो जितने भी विदेशी मामलों के जानकार हैं वो सब बहुत हैरान हैं और खुश हैं कि भारत इतना खुल के अपना जो दिल की बात है, जो हमेशा से हमारे दिल में रहती थी बातें, लेकिन हमारी ताकत इतनी नहीं थी कि हम जाके दुनिया को बताएं भाई हम समझते हैं आप हमारे साथ क्या कर रहे हैं।
कहने वाला है ना कि अब अब हमारा जो लीडर है वो आगे है और जिसको हम आगे समझते थे वो हमारे पीछे है, वो खुद को मुखातिब करना चाहता है और वो भी इतने लोगों के बीच में आपके पीएम साहब को पीठ थपथपा करके अपनी तरफ मुखातिब कर रहा है, फिर जो है उनकी बातचीत होती है।
हाँ। और कार्यक्रम के आखिर में सुनिए सोशल मीडिया पर लोगों के नए अंदाज।
पंखा नहीं के घर में ओ गर्मी बड़ी होला, गर्मी बड़ी होला।
इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, दो चार खबरों की तरफ आपका ध्यान खींचना जरूरी है। भारत ब्रिटेन को पीछे छोड़कर पांचवीं बड़ी अर्थव्यवस्था बना। यूएन सुरक्षा परिषद में सुधार की मांग का रूस और अमेरिका ने समर्थन किया। भारत के पास जी-20, एससीओ की अध्यक्षता, भारत यूएन सुरक्षा परिषद में अस्थायी सदस्य और पश्चिम की आपत्ति के बावजूद भारत रूस से तेल खरीदने पर अड़ा रहा। भारत ने रूस से एस-400 लिया, लेकिन अमेरिका ने सीएएटीएसए के तहत प्रतिबंध नहीं लगाया। आपने ये खबरें सुनी होंगी, पर इन बिंदुओं को आपस में मिलाने की जहमत नहीं उठाई होगी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जून महीने के आखिरी हफ्ते में जनवरी में जी सेवन की बैठक में अतिथि के तौर पर आमंत्रित थे। जी सेवन दुनिया के सात बड़े औद्योगिकीकृत देशों का समूह है। इस समिट में पीएम मोदी कनाडा के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो से बात कर रहे थे कि तभी पीछे से अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन आए और उन्होंने भारतीय प्रधानमंत्री मोदी जी के कंधे पर हाथ रख दिया। पीएम मोदी ने पीछे मुड़कर देखा तो बाइडन दिखे और फिर दोनों नेता गर्मजोशी से मिले। समाचार एजेंसी रॉयटर्स के इस वीडियो क्लिप को भारतीय न्यूज एजेंसी एएनआई ने सोशल मीडिया पर पोस्ट किया और लिखा कि राष्ट्रपति बाइडन खुद पीएम मोदी तक हाथ मिलाने आए। ये वीडियो क्लिप कुछ ही घंटों में वायरल हो गया। प्रधानमंत्री मोदी के समर्थकों ने इसे भारत के बढ़ते वैश्विक प्रभाव के तौर पर पेश किया। सच्चाई भी है कि जी सेवन पहले जी एट हुआ करता था, लेकिन 2014 में रूस ने यूक्रेन के क्रीमिया को खुद में मिला लिया तो उसे इस ग्रुप से बाहर कर दिया गया था। अब कहा जा रहा है कि इस ग्रुप में रूस की जगह भारत ले सकता है। जी सेवन समिट के ठीक तीन महीने बाद उज्बेकिस्तान के समरकंद में शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन यानी एससीओ की बैठक हुई। चीन की अगुवाई वाले इस संगठन के भारत, रूस और पाकिस्तान भी सदस्य हैं। 16 सितंबर को एससीओ समिट से अलग पीएम मोदी और रूसी राष्ट्रपति पुतिन की मुलाकात हुई। इस मुलाकात में पीएम मोदी ने कैमरे के सामने व्लादिमीर पुतिन से कहा, ये दौर डेमोक्रेसी, डिप्लोमेसी और डायलॉग का है, न कि युद्ध का। पीएम मोदी ने राष्ट्रपति पुतिन से ये बात यूक्रेन पर हमले के संदर्भ में कही थी। पीएम मोदी की इस टिप्पणी को पश्चिमी देशों के नेताओं ने हाथों हाथ लिया। ऐसा तब था जब यूक्रेन पर रूस के हमले को लेकर पश्चिम के देश भारत से खुश नहीं थे। भारत संयुक्त राष्ट्र में यूक्रेन को लेकर रूस के खिलाफ सभी बड़े प्रस्ताव पर वोटिंग से बाहर रहा था। अमेरिका और यूरोप के बड़े देश चाहते थे कि भारत रूस के खिलाफ वोट करे। दूसरी तरफ 24 फरवरी को पुतिन ने यूक्रेन पर हमले की घोषणा की, तब से भारत का रूस से तेल आयात बढ़ता गया। वहीं पश्चिम के देश रूस पर प्रतिबंध कड़े करते जा रहे थे ताकि उसकी आर्थिक गतिविधियों को रोका जा सके। इसी महीने 13 सितंबर से संयुक्त राष्ट्र की 77वीं महासभा की शुरुआत हुई। UN की महासभा को दुनिया के देशों के प्रतिनिधि संबोधित करते हैं। भारत को अगले साल कई अंतर्राष्ट्रीय जिम्मेदारियां मिलने जा रही हैं। जी-20 की अध्यक्षता इंडोनेशिया से भारत के पास आ रही है और अगले साल भारत में ही जी-20 समिट होगा। एससीओ की अध्यक्षता भी भारत को मिल गई है और अगले साल इसका समिट भी भारत में ही होने का प्रस्ताव है। इसी साल दिसंबर महीने में भारत को संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की अध्यक्षता एक महीने के लिए मिलने जा रही है।
इन सबको भारत के उभार से जोड़कर देखा जा रहा है। और अब बात इस शनिवार की, जब संयुक्त राष्ट्र महासभा में विदेश मंत्री एस जयशंकर ने रूस यूक्रेन युद्ध से लेकर वैश्विक अर्थव्यवस्था और भारत को संयुक्त राष्ट्र में बड़ी जिम्मेदारी चाहने पर भारत के बात रखने की उन्होंने बात कही।
Uh, you know, every GA, uh, you revisit that issue. Uh, but this time something has shifted. Uh, you can, you can see that, you can sense that. Uh, it was articulated by President Biden. Uh, I think you also saw Foreign Minister uh, Lavrov of Russia today explicitly mention India from the General Assembly podium. Uh, a number of countries uh, actually uh, also referred to India. You know, they referred to India. Uh, I mean, it's, it's not usual in a General Assembly for presidents or prime ministers or foreign ministers of a country to refer to another country. Uh, but you saw that on a number of occasions vis-a-vis us. Uh, and to my mind, it showed it, it had a relevance to the uh, to the reform of the UN. It had a rele- you know, it reaffirmed that India mattered more. Uh, it underlined this global South uh, re- relevance that uh, we have.
विदेश मंत्री एस जयशंकर ने अपने 16 मिनट के बेहद कसे हुए भाषण में भारत की कूटनीति को लेकर कई बड़े संकेत दिए। उन्होंने इशारों इशारों में भारत की सुरक्षा परिषद में स्थायी सदस्यता की पुरानी मांग को भी उठाया, लेकिन दिलचस्प बात यह भी रही कि रूस के विदेश मंत्री ने भी संयुक्त राष्ट्र में भारत को सुरक्षा परिषद का स्थायी सदस्य बनाने की अपील कर दी। हालांकि जयशंकर ने रूस यूक्रेन युद्ध के दुनिया की अर्थव्यवस्था पर पड़ने वाले असर का जिक्र करते हुए कहा कि इससे तेल, खाद्य और उर्वरक यानी फर्टिलाइजर्स की उपलब्धता पर असर होगा और इसकी कीमतें बढ़ेंगी। उन्होंने कहा कि रूस यूक्रेन संघर्ष के कई और प्रभाव होंगे और इससे व्यापार में भी दिक्कत पैदा होगी। संयुक्त राष्ट्र में भाषण के दौरान एस जयशंकर ने भारत की लंबे समय से चली आ रही सुरक्षा परिषद के विस्तार की मांग को उठाया। हालांकि उन्होंने सीधे-सीधे इस पर कुछ नहीं कहा, लेकिन उन्होंने भारत को बेहद जिम्मेदार देश बताते हुए कहा कि वो बड़ी जिम्मेदारियां लेने के लिए तैयार है। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि भारत ये सुनिश्चित करना चाहता है कि दुनिया में दक्षिण देशों के साथ हो रहे अन्याय को सही तरीके से देखा जाए। इसके साथ ही उन्होंने उन देशों पर भी निशाना साधा जो संयुक्त राष्ट्र की कार्रवाई में रुकावट डालते हैं। उन्होंने कहा कि विरोध करने वाले आईजीएन यानी इंटर गवर्नमेंटल नेगोशिएशंस की प्रक्रिया को अनंत काल तक बंधक बनाकर नहीं रख सकते हैं। उन्होंने कहा कि भारत की सुरक्षा परिषद की अस्थायी सदस्यता जल्द ही समाप्त होने वाली है और हमारे कार्यकाल में हमने परिषद के सामने आने वाले कुछ गंभीर मुद्दों पर एक सेतु के रूप में, एक पुल के रूप में काम किया है। हमने समुद्री सुरक्षा, शांति बहाली और आतंकवाद का मुकाबला करने जैसे मुद्दों पर ध्यान केंद्रित किया है।
बहरहाल, यूक्रेन पर रूस के हमले के बाद से जयशंकर के तेवर की विदेश मंत्री के रूप में जो उनके तेवर हैं उसकी काफी चर्चा हो रही है। विदेश मंत्री एस जयशंकर और रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह 11 अप्रैल को इसी साल 2+2 वार्ता के लिए अमेरिका गए थे। इस बातचीत के बाद अमेरिकी विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकन और रक्षा मंत्री लॉयड ऑस्टिन के साथ भारतीय विदेश मंत्री और रक्षा मंत्री प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। प्रेस कॉन्फ्रेंस में एक पत्रकार ने रूस से भारत के तेल खरीदने पर सवाल पूछा तो जयशंकर ने दो टूक जवाब देते हुए कहा था कि भारत रूस से जितना तेल एक महीने में खरीदता है उतना यूरोप एक दोपहर में खरीदता है। जयशंकर के इस जवाब की चर्चा दुनिया भर के मीडिया में हुई। जयशंकर यही नहीं रुके, इसी प्रेस कॉन्फ्रेंस में अमेरिकी विदेश मंत्री ने कहा था कि भारत में मानवाधिकारों की स्थिति पर उनकी नज़र है। अब ब्लिंकन की इस टिप्पणी पर वॉशिंगटन में भारतीय पत्रकारों ने जयशंकर से जवाब मांगा तो उन्होंने दो टूक कहा कि जिस तरह से अमेरिका भारत में मानवाधिकारों को लेकर अपनी राय रखता है, उसी तरह भारत भी अमेरिका में मानवाधिकारों के उल्लंघन को लेकर अपने विचार रखता है। अब जयशंकर की इस टिप्पणी को काफी सख्त माना गया। बेशक ऐसा पहली बार हुआ जब किसी भारतीय विदेश मंत्री ने अमेरिका को उसी की धरती पर आईना दिखाया है, लेकिन जयशंकर के तेवर नरम नहीं पड़े, उनके तेवर अब भी उतने ही तल्ख हैं।
The US, uh, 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 relationship with Pakistan and the, the military relationship that the US has had. Now, you all know that this is not something of recent making. It has gone on for many years. And you also know that, uh, very honestly, it's, it's a, it's a relationship that has neither ended up serving Pakistan well, not serving American interests well. So it is really for the United States today to reflect whether this, you know, what are the merits of this relationship, what do they get by, uh, by keeping it, uh, sort of, uh, uh, continuing. Because at the end of the day, you know, for someone to say, I'm doing this because it is for counter-terrorism, when you are talking of an aircraft like the capability of the F-16, I mean, we are, everybody knows, you know, where they are deployed and what is the use and what is their capability. So, uh, you know, you're not fooling anybody by saying these things. So the, the point is, uh, we, we really think, uh, countries finally make their choices based on their own interests. And I would make a, you know, a case if I were to, uh, speak to a, a American policymaker, I would really make a case saying, look, what you are doing, forget about us for a moment. It's actually not good for you, what, what you are doing. Reflect on the history. Look at the last many years of where this relationship has taken you and, and how much, you know, what a cost you paid for it.
एस जयशंकर इसी महीने 10 सितंबर को सऊदी अरब गए थे। इस दौरे में उन्होंने सऊदी गजट को दिए एक इंटरव्यू में कहा था कि भारत दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र है, दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है, तकनीक का हब है। इसके अलावा पारंपरिक रूप से वैश्विक मामलों में भारत सक्रिय रहा है। ये सारी चीज़ें भारत को संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में स्थायी सदस्य के लिए योग्य बनाती हैं। जयशंकर के ऐसा कहने के एक हफ्ते के बाद ही अमेरिकी राष्ट्रपति का यूएन सुरक्षा परिषद में सुधार का समर्थन करना और रूस का ये कहना कि वो सुरक्षा परिषद में भारत की स्थायी सदस्यता का समर्थन करता है, ये काफ़ी मायने रखता है। अब कहा जा रहा है कि पश्चिम के देश अभी जलवायु परिवर्तन और चीन से काउंटर करने के लिए सप्लाई चेन को बदलना चाहते हैं। ऐसे में भारत उनके लिए एक अहम देश बन चुका है। ये सच्चाई है कि एस जयशंकर के विदेश मंत्री बनने के बाद भारत की विदेश नीति में कई ठोस परिवर्तन हुए हैं। भारत पहले गुटनिरपेक्षता की नीति पर चलता था, लेकिन अब मल्टी इंगेजमेंट की नीति पर बढ़ रहा है। पहले किसी गुट में नहीं रहने की बात होती थी, लेकिन अब बात होती है हर गुट में रहने की। भारत को अगले साल कई अंतर्राष्ट्रीय जिम्मेदारियां मिलने जा रही हैं। जैसा मैंने पहले भी कहा कि जी-20 की अध्यक्षता इंडोनेशिया से भारत के पास आ रही है और अगले साल भारत में ही जी-20 समिट होगा। एससीओ की अध्यक्षता भी भारत को मिल गई है और अगले साल इसका समिट भी भारत में ही होगा। इसी साल दिसंबर महीने में भारत को संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की अध्यक्षता एक महीने के लिए मिलने जा रही है। इसे भारत के उभार से जोड़कर देखा जा रहा है। दुनिया के मंच पर भारत की जिम्मेदारी बढ़ने वाली है, बढ़ती जा रही है और आप चाहें तो इसको विश्व गुरु होना कह सकते हैं, न चाहें तो न भी कहें। वैश्विक मंचों पर भारत की जो उपस्थिति है और जिस तरह से धमक देखी जा रही है, जिस तरह से विदेश मंत्री एस जयशंकर खरी खरी और सख्त बातें सुनाने से भी परहेज नहीं करते हैं, इसको किस तरह से हम इंटरप्रेट कर सकते हैं, किस तरह से भारत की बढ़ती ताकत है ये, या हम खुलकर खेलने लगे। हम बात करेंगे, हमारे दो मेहमान आज हमारे साथ हमारे साथी हैं, आवाज़ The Voice अंग्रेज़ी की एडिटर आशा खोसा <clears throat> और आवाज़ The Voice Hindi के संपादक मलिक असगर हाशमी साहब। दोनों का बहुत बहुत स्वागत है। बहुत कम होता है जब हम दो मेहमानों को एक साथ लाते हैं अपने शो में, तो आज का विषय ही ऐसा है कि हमें दो मेहमानों को लाना पड़ा। आशा जी, वैश्विक मामलों में आप निगाह रखती हैं। एस जयशंकर को विदेश मंत्री के तौर पर हम देखते हैं, एक तो उनकी हम फैमिली बैकग्राउंड देख रहे थे, उनके पिताजी भी बहुत बड़े डिप्लोमेट रहे और मोदी जी के बड़े फेवरेट हैं प्रधानमंत्री के तौर पर, एस जयशंकर बहुत फेवरेट रहे हैं। ये सब तो बुनियादी बात है, लेकिन अब जो हम देख रहे हैं कि अमेरिका को भी खरी खरी सुना दे रहे हैं, हम सऊदी अरब में भी जाके कह रहे हैं कि भारत स्थायी सदस्य बनना चाहता है सुरक्षा परिषद का और बनेगा, बनना चाहिए। क्या ये भारत का स्टांस बदलता हुआ है? गुटनिरपेक्ष आंदोलन से हम मल्टी लेटरल तरीके से डिप्लोमेसी में जा रहे हैं?
इनफैक्ट जो जितने भी विदेशी मामलों के जानकार हैं वो सब बहुत हैरान हैं और खुश हैं कि भारत इतना खुल के अपना जो दिल की बात है, जो हमेशा से हमारे दिल में रहती थी बातें, लेकिन हमारी ताकत इतनी नहीं थी कि हम जाके दुनिया को बताएं भाई हम समझते हैं आप हमारे साथ क्या कर रहे हैं, और आज खुल के बात हो रही है। लेकिन उसमें मैं कहूँगी जयशंकर जहाँ चीज़ें बोल रहे हैं, कह रहे हैं, अभी उनका दस दिन का अमेरिका का दौरा था जहाँ पे बेसिकली वो यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली का जो सेशन होता है एनुअल, इस बार प्रधानमंत्री नहीं गए, जयशंकर गए और उन्होंने बहुत अच्छा वहाँ पे किया।
हम्म।
मुझे, हम तो उनको ट्विटर पे फॉलो करते हैं, न्यूज़ में फॉलो करते हैं, वो कोई ऐसा दिन नहीं है जिस दिन उन्होंने ढेर सारे जो डिप्लोमेट्स हैं, लीडर्स हैं, उनसे मुलाकात ना की हो और भारत का जो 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 नैरेटिव है वो उसको पुश ना किया हो।
हम्म।
लेकिन इसमें सबसे बड़ी बात यह है, आपने जयशंकर जी की बात की, उनको चुनना एक पॉलिटिकल डिसीजन था।
हम्म।
उनको इसलिए चुना गया कि उनमें टैलेंट था। तो अब मैं अभी फ़िलहाल उनकी एक क्लिप देख रही थी, उसमें उन्होंने कहा था कि भारत और ये यूनाइटेड स्टेट्स के संबंधों की बात कर रहे थे। उन्होंने कहा था कि वो दोनों तरफ से कह रहे थे कि हमारी पहले दोस्ती क्यों नहीं हुई। उन्होंने कहा कि कुछ चीज़ें अमेरिका हमको समझता नहीं था और हम ये समझते हैं कि वो हमें समझना नहीं चाहते, और वो अपने दादा की बात कर रहे थे, अपने पिताजी की बात कर रहे थे और जो अपना टेन्योर था, तो इसका मतलब शायद उनके दादाजी भी जो है वो भी आ, कोई इंपॉर्टेंट पोजीशंस पे रहे। तो एक तरह से हम कह सकते हैं उनको विरासत में ये नॉलेज मिली है।
हम्म।
तो वो इतना आ, बिल्कुल एक पावरफुली अपना बयान जो है वो दुनिया के सामने रखते हैं और दुनिया हैरान है। हर दिन उन्होंने न्यूयॉर्क में लोगों को लोगों को हैरान कर दिया कि वो क्या करें। उन्होंने अमेरिका को खरी खोटी सुनाई मुद्दे पर, ऐसे नहीं कि कोई एजेंडा लेके चले हैं।
हाँ।
उन्होंने ये बताने की कोशिश की हम समझते हैं कि आप हमारे बारे में क्या सोचते हैं और हम भी उतना ही आगे जाएंगे जितना आप आगे आना चाहते हैं।
हम्म।
कोई किसी से बैर नहीं, लेकिन और जो उनकी जो विदेश नीति है जिसको वो नैरेटिव पुश कर रहे हैं, मेरे ख्याल से वो नरेंद्र मोदी ने एक बार कहा था, मुझे एग्जैक्ट लफ्ज़ याद नहीं है, लेकिन उन्होंने कहा था कि हमारी विदेश नीति ये होगी कि हम सबको बराबर, सॉवरेन नेशन जो है वो बराबर उनको उनको ट्रीट करेंगे, सबकी आंखों में देख के बात करेंगे, किसी को ना नीचा देखेंगे ना किसी को ऊंचा देखेंगे।
हाँ। हम्म। हम्म।
मतलब एग्जैक्ट वर्ड्स मैं ना कह पाऊँ, लेकिन यही उनका तात्पर्य था, भावार्थ ये था।
भावार्थ यही था।
तो वही नीति लेके जयशंकर जो है वो, एक तो उनका देखिए बहुत सारे विदेश मंत्री होते हैं, उनका एक्सप्रेशन उतना अच्छा नहीं होता। एक तो पॉलिटिकल बैकिंग है जयशंकर को और दूसरी उनका एक्सप्रेशन बहुत अच्छा है। उनको पता है कि एक इंटरनेशनल ऑडियंस है, उनसे बात कैसे की जाए, उनसे अपनी बात कैसे पहुंचाई जाए, और उसमें उनका तजुर्बा जो फॉरेन सेक्रेटरी के तौर पे थे, डिप्लोमेट के तौर पे, वो सब काम आ रहा है।
हाशमी साहब, आज आज के अखबारों में जो कि उन्होंने संडे को शायद कहा था जयशंकर साहब ने कि भाई एफ सिक्सटीन की जो देखभाल के लिए, उसकी मरम्मत वगैरह के लिए या देखरेख के लिए जो अमेरिका ने पैसे दिए हैं वो, वो कहाँ क्यों क्यों दिए और उस पर जो उनका उनका उनकी जो राय है उसको लेकर के भारत के रवैये को हम आक्रामक मान सकते हैं, सख्त मान सकते हैं कि ऐसा कैसे अमेरिका को कह, तो अमेरिका तो चौधरी है, उसको तो कोई कुछ कह नहीं सकता।
नहीं नहीं, अभी मैं बीबीसी की एक रिपोर्ट पढ़ रहा था और उसने एक वीडियो क्लिप डाला था, तो वो ज़्यादा रिपोर्ट से ज़्यादा वो वीडियो क्लिप था कि प्रधानमंत्री अपने दूसरे प्रधानमंत्री और अपने समकक्ष लोगों के साथ खड़े हुए हैं और पीछे से बाइडेन आते हैं, फिर उनको थपथपाते हैं, फिर वो मिलते हैं।
हम्म।
तो वो जो कहने वाला है ना कि अब अब हमारा जो लीडर है वो आगे है और जिसको हम आगे समझते थे वो अब हमारे पीछे है, वो अब खुद को मुखातिब करना चाहता है और वो भी इतने लोगों के बीच में आपके पीएम साहब को पीठ थपथपा करके अपनी तरफ मुखातिब कर रहा है, फिर जो है उनकी बातचीत होती है।
हाँ।
तो जैसा कि आशा जी कह रही थी कि अब हमारे जो तेवर हैं वो पहले जैसे नहीं हैं, अब हम बिल्कुल जो आँख में आँख डाल के बात करते हैं बिल्कुल।
हम्म। कॉन्फिडेंस आ गया।
और मेरे ख्याल से ये बहुत पहले आना चाहिए था, हम लोग पता नहीं क्यों जो है सो झिझक रहे थे या हम दूसरे कंट्रीज़ को सुपर मान रहे थे।
हाँ।
अब जो है हम बिल्कुल आंखों में आंख डाल करके बात करते हैं और हम जो भी बात करते हैं अब उसमें वज़न होता है, अब हमको लोग नोटिस करते हैं।
हम्म।
मार्केट बाज़ार से लेकर के हमारे विदेश नीति पर भी, अभी यूक्रेन का मामला या कोई मामला, वो सब हमारी तरफ देखते हैं।
हम्म।
जब भी हमारे अंदर इतनी ताकत है, अब इतना कॉन्फिडेंस है, जाहिर सी बात है जब आपका नेतृत्व मजबूत होगा, उसके अंदर कॉन्फिडेंस होगा, तो हम हर जगह पे होंगे और हम किसी को भी किसी तरह से जवाब दे सकते हैं, चाहे कोई भी मामला हो।
हम्म। चाहे कोई मामला हो, एक साथ हम क्वाड में भी रह सकते हैं, एक साथ हम रूस से भी तेल खरीद सकते हैं।
हाँ जी, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। तो इसमें भी बड़ा वो इमरान खान बहुत तारीफ़ करते हैं कि देखिए वो जो है वो जा कर के अपनी बात कैसे ठोक के कहते हैं और कहते हैं भाई हमको तेल चाहिए और हम लोग नहीं कह पाते।
<laughs> हाँ। हाँ। हाँ।
तो जाहिर सी बात है कि हमारा वज़न जो है आज की तारीख में जो बहुत मतलब बहुत बड़ा है।
हम्म।
और देखिए अभी आज शिंजो आबे का वो है तो उसमें भी हमारे प्रधानमंत्री हैं, वो सौ करीब सौ जो है राष्ट्राध्यक्ष वहाँ पे मौजूद होंगे।
हम्म।
तो जाहिर सी बात है कि वहाँ भी हमारा अपना वज़न होगा, अपना रुतबा होगा। तो हम आज की तारीख में जो है मतलब हमें आगे होने हैं और हाँ हम आगे हैं और लोग मानते भी हैं।
हम आगे हैं, हो रहे हैं।
हाँ बिल्कुल।
अच्छा आशा जी, क्या हम लोग ये मानकर चले कि पश्चिमी देशों को चीन से काउंटर करने के लिए एक मजबूत देश चाहिए था जिसको आगे करके या जिसके ऊपर विश्वास करके, तो भारत के लिए विन विन सिचुएशन जैसी है, क्या हम चीन का काउंटर करने के लिए पश्चिमी देशों का एक हथियार बन सकते हैं?
मंजी देखिए, इसको देखने के दो दो तरीके हैं। पश्चिमी देशों का कुछ भी मकसद हो रहा है, लेकिन रियलिटी ये है कि हिंदुस्तान जो है उसकी इकोनॉमी बहुत मजबूत होगी।
हम्म।
जब तक आप गरीब गुरबा होते हैं, आप चाहे कितने भी वैल्यूज़ आपके अच्छे हो, आपके दिल में कितना भी अच्छ, अच्छा अच्छी चीज़ें हो, लेकिन जब तक आप संपन्न नहीं होते लोग आपको नोटिस नहीं करते।
हम्म।
ये ये ज़िंदगी की एक हकीकत है और भारत के साथ यही हो रहा है।
हम्म।
अब जो वैक्सीन मैत्री मैत्री थी ना, उसने सारा खेल, खेल पलट दिया। देखिए उस समय ऐसा था कि सब जो, जो अमीर अमीर मुल्क थे वो सब अपना अपना देख रहे थे। हम कोई बहुत अमीर मुल्क नहीं कहलाए जा सकते, हम मिडिल ऑर्डर मुल्क हैं, लेकिन जो हमारी नीयत थी उस समय और जो हमारी हम संस्कृति कह सकते हैं, जो हमारी वैल्यूज़ हैं, वो ये थी कि ये बहुत बड़ी बहुत बड़ी महामारी है, ये अकेले हम ना निपट सकते हैं ना कोई भी निपट सकता है, तो हम लोगों को दूसरों की मदद करनी चाहिए, वो चाहे किसी भी सूरत में।
हम्म।
और हमारी भी मदद की। देखिए जब हमारे पास ऑक्सीजन की कमी थी सेकंड राउंड में, तो बांग्लादेश तक ने हमको ऑक्सीजन टैंक्स भेजे।
हम्म।
तो ये जो ये जो भाव था, ये जो नीति थी, ये हमने इंडिया ने यूज़ करी उस समय, जबकि दुनिया सोच भी नहीं सकती थी, सब अपने में सिमट के रह गए थे, डर से, डर का माहौल था पूरी दुनिया में।
हम्म।
अब इसकी जो वैल्यू है वो पूरी दुनिया को भी समझ आ रही है और हिंदुस्तान को भी ये बताने का मौका मिल रहा है। देखिए हम चीन नहीं है जो जाके कब्जा कर लेते हैं, हम लोग व्हाट यू से डेट दे देते हैं आपको और कर्ज दे फंसा, हम वैसे नहीं हैं।
कर्ज के जाल फंसा लेते हाँ।
हम अगर कहते हैं कि पूरी दुनिया एक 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 फैमिली है, हम उसमें बिलीव करते हैं और हमारी कथनी और करनी में फ़र्क नहीं है।
हम्म। बिलीव करते हैं।
तो ये जो मॉरल हाई ग्राउंड जो है, और वो आर्टिफिशियल नहीं है, वो हमारे दिल से आती है, हमारे संस्कारों से आती है और इसी तरह हम रहते हैं, हम अपने देश में भी इसी तरह रहते हैं।
हम्म। हम्म।
और वो जो मैनिफेस्टेशन उसकी हुई, उसका अब लोगों को समझ आ रही है। मुझे याद है कि कल या परसों जयशंकर ने वहाँ पे कुछ साइड कॉन्फ्रेंसेस होती वहाँ पे कि छोटे छोटे देश वो आ रहे थे, वो एक एक कह रहा था कि भारत ने हमारी बहुत मदद की, अगर भारत नहीं होता तो हमारा वैक्सीन का क्या होता।
हम्म।
तो चाहे हमारी आर्थिक स्थिति बहुत मजबूत है, अच्छी है, लोग हमसे कारोबार करना चाहते हैं, हम हमको मानते हैं, लेकिन अगर हमने ऐसी चीज़ नहीं की होती, वैक्सीन मैत्री जैसी चीज़, तो हमारा जो वो वो मॉरल जो हमारा अपमैनशिप तो मैं नहीं कहूँगी, एक मॉरल वैल्यूज जो है हमारी, वो दुनिया के सामने आदर नहीं मिलता।
हम्म। हमको आदर नहीं मिलता, आदर नहीं मिलता,
यू आर राइट, आदर नहीं मिलता। तो रिस्पेक्ट जो मिली है हमें, वो हमें आ, वो हमारी अंदर की नीयत जो है वो दुनिया अब समझ गई है।
समझ गई है।
तो हमें एक ट्रांजैक्शनल रिलेशनशिप, देखिए व्यापार एक ट्रांजैक्शन होता है, आपके पास कोई चीज़ है, मैं आपसे ख़रीदती हूँ, मेरे पास है, आप ख़रीदते हैं, तो उसमें पैसे का लेन देन होता है, वो अपनी जगह ज़रूरी है।
हाँ। हम्म।
लेकिन वो जो रिस्पेक्ट वाली आपने बात कही ना, वो हिंदुस्तानी बहुत अच्छी तरह से समझते हैं, वेस्ट के लोग शायद ना समझ पाएँ, तो कम, तो वो वो चीज़ अब पूरी दुनिया में आ गई है और उसका इस्तेमाल करते हुए उसको, वो नैरेटिव को जयशंकर आगे बढ़ाने का काम कर रहे हैं।
कमाते भी हैं। हाँ। आगे बढ़। अच्छा हाशमी जी, जब भी बात करते हैं कि सुरक्षा परिषद में भारत को स्थायी सदस्यता मिलनी चाहिए या भारत बाकी जगहों, तो ये पश्चिम के देश जो है एक मुद्दा उठाते हैं कि भारत में मान जो एच डी आई है, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स, वो नीचे जा रहा है, कम है, यहाँ पे शिशु मृत्यु दर श्रीलंका से भी ज़्यादा है, इस तरह की बातें करते हैं। तो क्या ये मतलब ऐसे कि बस आप सैलरी बढ़ाने की बात करें तो आपका प्रबंधक कहता है तुमने काम कम किया?
देखिए, अभी जैसे आपने आशा जी से पूछा था कि चीन, चीन जो है वो अब जो अमेरिकन कंट्रीज़ हैं या यूरोपियन कंट्रीज़ हैं वो चाहते हैं हमें हथियार की तरह इस्तेमाल करना, लेकिन भारत जो है, अभी हम लोग जो विदेश नीति पे बात कर रहे हैं, भारत बहुत ज़्यादा चौकन्ना हो गया कि कौन है हमें इस्तेमाल कर सकता है और हम किसको इस्तेमाल कर सकते हैं।
हम्म। हम्म।
चीन के साथ हमारा मसला ज़रूर है, लेकिन हम अपने अंदाज में टैकल कर रहे हैं, लगातार हमारी बातचीत हो रही है और उसमें हम बहुत कामयाब हुए। हमने किसी तीसरे को नहीं लाया इसके अंदर, जबकि वो अमेरिका बराबर इस कोशिश में है, वो प्रवोक करता रहता है लोगों को कि वो हमारे पक्ष में बोले, लेकिन यहाँ पे जो है भारत ने बहुत सख्त स्टैंड लिया।
हम्म।
दूसरी बात, आपने जो इंडेक्स, ह्यूमन इंडेक्स की बात करी, तो ये तो सब उन्हीं लोगों का फैलाया हुआ है।
हाँ।
अब अब देखिए, अभी रोज़ाना गोली चल रही है अमेरिका में, वो कौन कहेगा, उसके बारे में कौन बात करेगा? वहाँ पे अब अब जो है वो हथियारों पे प्रतिबंध लगाने की बात हो रही है।
बेरोजगारी बहुत अधिक है अमेरिका में।
हाँ, अब तो लगातार, अब तो यूके में, ब्रिटेन में भी है। तो ये लोग जो हैं, जो अब तक जो है सर्वसर्वा बने हुए थे और अपने हिसाब से दुनिया को मोड़ते थे, तो वो अब वो क्यों चाहेंगे कि हम उनके पर मुकाबले में खड़े खड़े हों?
हम्म।
हालांकि मदद चाहते हैं, लेकिन अपने सामने अपने बराबर में खड़े हुए अभी भी नहीं देखना चाहते। उम्मीद तो करते हैं, अब हम जिस तरह से लग बढ़ रहे हैं, उनको भय है एक ना एक दिन कि ये हमारे बीच में शामिल होंगे।
मेरी बातचीत में इस पाकिस्तान का सवाल नहीं आएगा तो मेरी बातचीत अधूरी रहेगी। <laughs> शहबाज शरीफ ने कहा कि हम भारत से बात करना चाहते हैं। क्या हुआ ये? क्या मतलब अब आया ऊंट पहाड़ के नीचे या फिर कोई चाल हो सकती है उनकी जैसे कि होती है?
नहीं, कोई कोई चाल नहीं। हमने तो आ, मैं तो मैं तो बराबर कहता रहा हूँ कि उसको दोस्ती का हाथ बढ़ाना चाहिए।
दोनों से ये कमेंट दोनों से मैं हम्म।
भारत से उसका कोई मुकाबला नहीं है। अब आप में बाढ़ आती है, आपके यहाँ आपके यहाँ मच्छरदानी तक नहीं है, आप आप जो है <laughs> तीस लाख मच्छरदानी जो है चाहते हैं कि भारत मिल जाए। तो जिस देश में हम तो मतलब बड़ी चीज़ों की तो बात बाद में कीजिए, जिस देश के घरों में मच्छरदानी नहीं हो तो उस देश की स्थिति क्या हो गई, उसकी स्थिति क्या हो सकती है, आप आप अब देख सकते हैं आप।
एटम बम तो है।
तो इसलिए शहबाज शरीफ को तो आना ही चाहिए, मेरे ख्याल से ज़्यादा समझदारी का काम कर रहे हैं। हर अगर ये बातचीत करते हैं, लेट तो है, लेकिन अगर फिर भी अभी कदम उठाएं तो बहुत ज़्यादा लेट नहीं है।
हम्म।
दोस्ती का हाथ बढ़ाएं तो उनका भला होगा।
अच्छा जी।
अ, मुझे नहीं लगता कि भारत इस समय शहबाज शरीफ से बात करने के मूड में है, क्योंकि शहबाज शरीफ कितनी देर रहता है ये उसको भी मालूम नहीं है। तो वहाँ का पावर किसके पास है, किसके पास जाएगा, थोड़ी काफ़ी फ्लूइड सिचुएशन है। और दूसरी बात यह है कि भारत की अभी कोई मजबूरी नहीं है उनसे बात करना, भारत और चीज़ों में व्यस्त है और जब तक वहाँ पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं आएगी, आर्मी को ही लेना है तो हम क्या कर सकते हैं, वही ले लें।
हम्म।
और वहाँ एक पावर सेंटर जब तक नहीं बनता तब तक भारत को बात करने का कोई फ़ायदा नहीं है।
हम्म।
तो लेकिन ये है कि क्या एक एक सेम्बलेंस ऑफ ट्रेड हम शुरू कर सकते हैं उनके फेवर में। वो हमारे लिए, हम पाकिस्तान से ज़्यादा कुछ इंपोर्ट करते नहीं है, कुछ वहाँ बनता नहीं है ज़्यादा कुछ ना, लेकिन हमारी तरफ से अगर इस समय चीज़ें वहाँ बेची जाए तो उनको बहुत आसानी होगी, वो उनके हित में है।
करेंगे। हाँ। हम्म। हम्म।
तो ये पाकिस्तान पे बहुत चीज़ निर्भर करता है कि वो बात करना चाहते हैं तो ढंग से बात करें, ढंग से न्योता दें।
हम्म।
एक मैं थोड़ी सी बात जोड़ रही हूँ जो आपने पहले सवाल पूछा था कि ह्यूमन इंडेक्स, मैं देखिए बात ये नहीं है कि कौन विकसित देश है, कौन कौन विकसित नहीं है, किनका ह्यूमन इंडेक्स ज़्यादा अच्छा है किनका नहीं है, वही United United Nation Security Council के परमानेंट मेंबर बनेंगे।
जी जी। हाँ।
अगर आप चीन को देखें, चीन में ना तो डेमोक्रेसी है और उन्होंने अपनी अपनी अकलियतों के साथ क्या किया है उन लोगों ने, और चीन के बारे में कोई डेटा अवेलेबल नहीं है।
हम्म। हम्म।
अब वो क्या डेटा दुनिया को देते हैं <laughs> वो तो वो तो एक बहुत बड़ी पहेली बनी हुई है।
चीन के राष्ट्रपति के बारे में भी। हाँ हाँ।
लेकिन चीन के बारे में कितना डेटा उनका फाजिट है, कितना सही है, और चीन का डेवलपमेंटल मॉडल बहुत ही अलग है। उन्होंने सब गांव को उजाड़ के एक शहरों में सबको बसा दिया।
हम्म।
अब वो मॉडल कितना चलेगा, जैसे चीन की एक पॉलिसी थी कि एक बच्चा होना चाहिए, वो बहुत उन्होंने लोगों को बहुत तकलीफ दी है उस मामले में, बच्चों को मार दिया, कहीं दे दिया, बहुत सारी ह्यूमन ट्रेजिडीज हुई हैं उसके पीछे।
हम्म।
लेकिन अब वो ये महसूस कर रहे हैं कि हमारी वो पॉलिसी गलत थी। उसी तरह चीन का एक बहुत क्वेश्चनेबल पास्ट रहा है। तो भारत को दूसरा एक वजह है क्यों हमें यूनाइटेड नेशन Security Council का मेंबर होना चाहिए, वो अगेन मैं जयशंकर को कोट कर रही हूँ, मेरा नहीं है ये। उन्होंने कहा कि हम हमारे पास सब सोल्यूशंस हैं, हम सोल्यूशन बनाने की कोशिश कर रहे हैं। दुनिया में जो भी प्रॉब्लम्स हैं, जैसे एक तो उन्होंने वैक्सीन का बताया कि चीन ने उनको चीन ने दुनिया को एक बीमारी दी, भारत ने उसका तोड़ दिया, हमने कोशिश की और बनाया। दूसरा उन्होंने कहा कि जैसे क्लाइमेट चेंज है, क्लाइमेट चेंज के लिए क्या है, आपको फॉसिल फ्यूल ख़त्म करने हैं, और दुनिया सबसे बड़ा दुनिया का भारत दुनिया का सबसे बड़ा सोलर अलायंस जो है उसका उसमें कर रहा है, अपने टारगेट से आगे बढ़ रहा है।
आगे बढ़ रहा है।
वैसे उन्होंने काफ़ी चीज़ें गिनाई कि हम प्रॉब्लम खड़ा करने वाले नहीं हैं, हम सोल्यूशन देने वाले हैं दुनिया को।
सोल्यूशन हाँ।
इसलिए भारत का जो भारत को यूनाइटेड नेशन Security Council में परमानेंट मेंबर बनना चाहिए।
आखिरी सवाल बहुत छोटा, विश्वगुरु बन जाएंगे हम लोग?
हाँ बनेंगे।
बने हुए हैं हम पहले से ही।
बने हुए हैं। बहुत ही पॉजिटिव बात। हालांकि आशा जी ने एक बात कही कि जो पाकिस्तान में बनता क्या है जो हम आयात करेंगे, जो बनता है वो हम आयात करना चाहते नहीं हैं। वहाँ पे बहुत सारे आतंकवादी बनते हैं जो हम नहीं चाहते कि वो भारतीय सीमा में दाखिल हों। बहुत बहुत शुक्रिया मलिक असगर हाशमी साहब और आशा जी। एक विदेश नीति पर एक टिप्पणी है, इसको आप प्रस्थान बिंदु की तरह देखें, पढ़ें और आगे निगाह रखें कि आने वाले महीनों में भारत क्या कुछ हासिल करता है। बहुत पॉजिटिव, बहुत सकारात्मक बात है।
जब मोदी ने पुतिन से कहा कि अभी युद्ध का दौर नहीं है तो उन्होंने बड़े आराम से रूसी राष्ट्रपति से दूरी बना ली। शीत युद्ध के दौरान चीन पाकिस्तान के साथ मिला हुआ था। दूसरी तरफ रूस को भारत के मजबूत रणनीतिक साझेदार के तौर पर देखा जाता था, लेकिन वो दौर अब चला गया। भारतीयों के मन में ऐतिहासिक रूप से कुछ मामलों में रूस को लेकर बहुत आदर का भाव है। इसके साथ ही नाटो के विस्तार को लेकर भी सोच है। समरकंद में मोदी विजयी बनकर निकले हैं, ये बात सभी कह रहे हैं। आप मोदी विरोध और मोदी समर्थन के दायरे से बाहर निकलकर जियोपॉलिटिक्स यानी भू राजनीति के आधार पर बातें करें तो ये भी समझें कि वैश्विक मंच पर भारत की प्रतिष्ठा बढ़ी है। मोदी ने समरकंद में शी जिनपिंग को इग्नोर किया तो उन्हें पता था कि उनके वोटर इससे नाराज नहीं होंगे और क्वाड के पार्टनर भी इससे सहमत रहेंगे। आज के अंक में इतना ही। छोड़ जाते हैं आपको एक वायरल और मनोरंजक वीडियो के साथ। दीजिए विदा मुझे और हमारी पूरी टीम को। नमस्कार।
गर्मी के मारे घर में एक घंटा रह नहीं का जा। पंखा नहीं के घर में ओ गर्मी बड़ी होला, गर्मी बड़ी होला। आ चली रम कोला पिया दी कोको कोला, चली रम कोला पिया दी कोको कोला।
Hola, ¿cómo estás? Ding, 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 ding.
Okay. Hola, ¿cómo tal? Está?